आज की तारीख में शायद ही ऐसा कोई घर होगा जहां हल्दी राम के प्रोड़क्ट्स का स्वाद कभी न चखा गया हो। चाय कि चुस्की हो या फिर पार्टी में नाश्टे के तौर पर लगाई जाने वाली नमकीन, बिला हल्दी राम के इसा कुछ अधूरा ही है। आजादी से पहले राजस्थान के बिकाने से भुजिया का सफर शुरू करने वाली हल्दी राम आज दुनिया के कई देशों में कारोबार कर रही है। लेकिन खबर है कि हल्दी राम बिकने को तयार है। आज के खर्चा पानी में इसी पर विस्तार से बात करेंगे, जानेंगे कि हल्दी राम को आखिर खरीद कौन रहा है और मामला कहां पर अटक सकता है। इसके अलावा ये भी जानेंगे कि कितने करोड में ये सौदा हो सकता है। सब कुछ बताएंगे लेकिन सबसे पहले एक जरूरी सूचना, इंडिया या भारत, देश के नाम का इतिहास क्या है। G20 के पहले मडिपूर को लेकर आई UN की रिपोर्ट में क्या खास है। G20 के समय मडिपूर में क्या हो रहा है। जानिया आज के लल्लन टॉप शो में रात 9 बजे लल्लन टॉप के सभी प्लेटफॉर्म्स पर। नमश्कार मेरा नाम है उपासना और आप देखना शुरू कर चुके हैं दिललन टॉप का डेली एकॉनमिक बुलिटिन खर्चाबानी। तो खबर ये है कि हो सकता है कि इस बार जब आप दिवाली की शौपिंग करने जाएं तो आपको हल्दी राम की भुजिया के जगह Tata की आलू नमकीन भुजिया नजर आए। जी हाँ, खबर है कि जल्दी ही आपकी पसंदीदा नमकीन भुजिया बनाने वाली कमपनी हल्दी राम अब टाटा ग्रुप की होने वाली है मीडिया में खबरे हैं कि टाटा समूव इसकी हिस्सदारी खरीद सकती है इस हिस्सदारी के लिए हल्दी राम की ओर से 10 अरब डॉलर यानी करीबं 83,000 करोड रुपए की वैल्यूएशन मांगी गई है हाला कि वैल्यूएशन को लेकर दोनों कमपनियों के बीच में अभी बात कुछ बन नहीं पा रही है टाटा कंजियूमर के मताविक हल्दी राम की ओर से इस डील के लिए जो वैल्यूएशन मांगी जा रही है वो काफी ज़्यादा है और वैल्यूएशन को लेकर दोनों कमपनियों के बीच इसी वज़स से सहमती अभी नहीं बन पा रही है दोनों पक्षों की ओर से वैल्यूएशन को लेकर सहमती बनाने की कोशिश जारी है अगर ये डील फाइनल हो जाती है तो इस अधिग्रहट के साथ टाटा समू की इस छेत्र में पैट बढ़ जाएगी इस डील के बाद टाटा समू की सीधी टक कर पेपसी और मुकेश अमबानी की रिलाइन्स रिटेल दोनों के साथ होगी अब समझते हैं कि टाटा ग्रूप हल्दी राम को खरीदने के लिए दिल्चस्पित दिखा क्यों रही है दरसल अभी टाटा समू की कंपनी टाटा कंजीमर प्रोडस का ब्रिटिश कंपनी टेटले पर मालिकाना हक है भारत में टाटा ग्रूप स्टारबक्स के साथ साज़दारी के साथ तारूबार कर रही है वहीं हल्दी राम इस सेक्टर की बड़ी कंपनियों में से एक है प्रिजदी की हिस्सेदारी है ऐसे में हल्दीराम पर टार्टा का अगर कंट्रोल होता है तो वह समूंग के लिए काफी बड़ा मौका होगा भारत के अलावा हल्दीराम के स्नैक्स सिंगापुर अमेरिका जैसे विदेशी बाजारों में भी बेच जाते हैं इसके अलावा दे केले लाइन में नहीं खड़िये कई और कंपनियां भी इसकतार में शामिल है जहां 51 फीजदी हिस्सदारे खरीदने के लिए टाटा बोली लगा रही है वहीं पर हल्दीराम अपनी 10 फीजदी हिस्सदारे बेचने के लिए बिन कापिटल समीट कुछ प्राइवेट एक्वि फर्म बिन कापिटल ने भी कुछ कहने से इंकार कर लिया है जबकि इस खबर के बाद आस्टा कंज्यूमर प्राइवेट लिमिटेट के शेयरों में खबर के बाद तीजी आई है कंपनी का शेयर कारोबार के दौरां तीन फीजदी बढ़कर 870 रुपए के भाव पर पहुं संग ने आपको कैसा लगाईगे हमारे एपिसोड जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में अगले एपिसोड तक अपना ख्याल रखें शुक्रिया शुरू हो गया है यूट्यूब पर ललन टॉप का नया मेंबर्शिप प्रोग्राम एल्टी प्रीमियम क्या होगा इसमें एक्सेस ब्लॉग में दिखेगी न्यूजरूम की रोचक जानकारी और उठापटर ये मेंबर्शिप लेने के बाद सिने सन्यासी समेट कई नए नवेले पॉड़कास्ट भी आप सबसे पहले सुन पाएंगे जो हमारे नए शोज प्रस्तावित हैं उस पर भी आपकी राय ली जाएगी खास तोर पर क्योंकि आप हैं हमारे प्रीमियम व्यूवर इसके अलावा मज़िदार स्टीकर्स के साथ चैट कमेंट करके आप नज़र आएंगे सबसे अलग इन स्टीकर्स के स्टमाल आप यूट्यूब के चैट और कमेंट सेक्शन में कर पाएंगे इस उड़ाओ के लिए क्या करना होगा जाना होगा ललन टॉप के यूट्यूब चैनल पर और जॉइन बटन को प्रेस करना होगा फिर सिर्फ 69 रुपए महीने में मिलेगा ललन टॉप आनल एपल यूजर नीचे दिये लिंक पर क्लिक कर ल्टी प्रेमियम सब्सक्राइब करें खॉब ता ह्वाल टॉब टॉब टॉश्स